तेरी महिमा महिमा इस सुबह हर जगह।
शालोम एवरीवन, डोमिनियन चर्च में आप तमाम लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। भजन संहिता बयालीस पद एक हमें यूँ कहता है, जैसे हिरनी नदी के जल के लिए हांफती है, वैसे ही परमेश्वर मैं तेरे लिए हांफता हूँ। आप अपने दिल में परमेश्वर के प्रति कितने भूखे और प्यासे हैं, ये तय करती है कि आप अपने अंदर कितने टूटे हुए हैं, अपने हृदय में कितने टूटे हुए हैं। अगर आप परमेश्वर के प्रति भूखे और प्यासे नहीं हैं तो इसका अर्थ है आप अपने हृदय में टूटे हुए नहीं हैं, आप अपने आत्मा में दीन नहीं हैं। और अगर आप अपने हृदय में नहीं टूटे हुए हैं, अगर आपके अंदर वो टूटापन नहीं है, अगर आपके आत्मा ने उस टूटेपन को ग्रहण नहीं किया है, तो इसका अर्थ है परमेश्वर आपके नज़दीक नहीं है। याद रखें, परमेश्वर उन्हीं के नज़दीक है जो अपने मन में टूटे हुए हैं, जिन्होंने अपनी इच्छाओं को त्याग कर परमेश्वर के इच्छा को ग्रहण किया हुआ है। अगर आप अपने हृदय में टूटे नहीं हैं तो आप परमेश्वर के नज़दीक नहीं हैं, और अगर आप परमेश्वर के नज़दीक नहीं हैं तो आप परमेश्वर को जानते भी नहीं हैं। याद रखें, जितने लोग परमेश्वर के नज़दीक हैं वो परमेश्वर को जानते हैं, और परमेश्वर को जानना तभी संभव है जब हम अपने अंदर टूटे हुए हैं, अपने मन में टूटे हुए हैं और परमेश्वर की इच्छा में चल रहे हों। इस सुबह अपने आप से पूछे, आप परमेश्वर को कितना जानते हैं? हम अक्सर परमेश्वर को कहते हैं, परमेश्वर क्या तू मुझे नहीं जानता? इस सुबह सवाल है, आप परमेश्वर को कितना जानते हैं? मैं आपसे पूछना चाहता हूं, आप अपने हृदय में एक सवाल पूछें, आप परमेश्वर को क्या उसके आशीषों से परे जानते हैं? क्या परमेश्वर को आप अपने रेंट से परे जानते हैं? आपके बच्चों के चंगाई से परे जानते हैं? आपके जीवन के प्रबंध से परे जानते हैं? क्या आपने परमेश्वर को कभी उन प्रबंध से परे प्रेम किया है? ये एक बहुत बड़ा सवाल है। देखिए, परमेश्वर हमें आशीष इसीलिए देता है ताकि हम उस आशीषों को प्राप्त करके परमेश्वर के नज़दीक जाएं और उस, उन आशीषों से परे होकर हम परमेश्वर से प्यार करें। परमेश्वर हमें आशीष इसीलिए नहीं देता है कि हम उन आशीषों के कारण परमेश्वर से प्यार करें। परमेश्वर हमें वीज़ा इसीलिए नहीं देता है कि हम वीज़ा के कारण परमेश्वर को थैंक यू बोलें। परमेश्वर हमें चंगाई इसीलिए नहीं देता है कि हम चंगाई के कारण उसको धन्यवाद बोलें। परमेश्वर हमें, अ, अच्छी, अच्छे घर या अच्छा धन दौलत इसीलिए नहीं देता है कि हम उन अच्छे घर और या धन दौलत के कारण परमेश्वर को धन्यवाद करें। लेकिन परमेश्वर हमें ये सब प्रकार के जो, अ, भौतिक वस्तु हैं हमारे जीवन में हमें जुटाता है ताकि हम उसके विश्वास योग्यता को देखकर हम उससे और ज़्यादा प्रेम करें, हम उसको और ज़्यादा जानें, ना कि इन भौतिक वस्तुओं को प्रेम कर कर उनको अपने जीवन, अपने जीवन में पकड़ के रखें। लेकिन आज मसीह लोग, हम में से अधिकतर मसीह लोग यही करते हैं। हम परमेश्वर को उतना ही जानते हैं जितना हमने परमेश्वर से आशीष प्राप्त की है। अगर हम चंगाई को अपने जीवन से हटा दें, अगर हम प्रबंध को अपने जीवन से हटा दें, अगर हम धन दौलत को अपने जीवन से हटा दें, तो मैं ये आपसे पूछना चाहता हूँ कि हम कितना परमेश्वर को रिकग्नाइज कर पाएँगे अपने जीवन में? क्या सच में हम उसको रिकग्नाइज कर पाएँगे? परमेश्वर चाहता है कि हम उसके प्रति भूखे और प्यासे रहें। हम उनके आशीष के प्रति भूखे प्यासे नहीं, लेकिन परमेश्वर के प्रति भूखे और प्यासे रहना हम सबको आना चाहिए। क्योंकि जब हम भूखे प्यासे होते हैं तब हम परमेश्वर से बहुत कुछ प्राप्त कर सकते हैं, सांसारिक वस्तुओं के अलावा भी। इसीलिए जो वस्तुएँ आप परमेश्वर से प्राप्त करते हैं उस आधार पर परमेश्वर को ना जानें, लेकिन परमेश्वर को जानें, उससे प्यार करें और तब देखें ये भौतिक चीज़ें जो है आप अपने जीवन में प्राप्त करते हैं उनका, उनका कोई भी, आ, प्रेम आपके अंदर नहीं रहेगा। इसीलिए यूहन्ना अपने पत्री में ये कहता है कि तुम संसार के नहीं हो, इसीलिए संसार के वस्तु से प्रेम न रखो। ये हमारे लिए समझना बहुत ज़रूरी है। अगर आप चाहते हैं कि आप परमेश्वर के नज़दीक रहें, मेरे प्रियो, आपके जीवन में परमेश्वर के पास में जाने के लिए टूटापन होना बहुत ज़रूरी है। बिना टूटापन के आप परमेश्वर को कभी समझ नहीं पाएँगे, क्योंकि परमेश्वर को समझने के लिए अपने इच्छा को मारना ज़रूरी है और आप अपनी इच्छा को तभी मार सकते हैं जब आप अपने हृदय में टूटे हुए हैं। इसीलिए सबसे ज़रूरी प्रार्थना इस सुबह जो आपको करनी है वो ये कि परमेश्वर मुझे अपने मन में टूटापन सिखा। परमेश्वर मैं तेरी इच्छा को अपने जीवन में पूरी करना चाहता हूँ। और जब आप इस स्थिति में आ जाएँगे, जब आप इस प्रार्थना की स्थिति में आ जाएँगे, परमेश्वर निश्चय आपको सिखाएगा कि कैसे आपको एक टूटापन का जीवन जीना है और कैसे आप परमेश्वर के नज़दीक उसके साथ में एक होकर चल सकते हैं। पिताजी, मेरी प्रार्थना है कि आपका सामर्थ आपके लोगों के ऊपर बना रहे और परमेश्वर आपका जीवन आपके लोगों के ऊपर बना रहे और परमेश्वर होने दे कि आपका टूटापन प्रभु जो इस सुबह मुझे सुन रहे हैं वे तमाम लोगों के ऊपर प्रकट हो जाए और परमेश्वर आपके लोग उस स्थिति में आ जाएँ जहाँ पर आप उनसे मुलाकात कर सकें। हम धन्यवाद देते हैं आपके प्रेम और अनुग्रह के लिए प्रभु यीशु ख्रिस्त के नाम में। आमीन, आमीन। God bless you. Just know that I love you, but Jesus loves you even more.
तेरी महिमा।